गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो अब हम मार्केट में बाय करें या सेल करें, क्योंकि मार्केट में हमें बहुत बड़ा गैप अप नज़र आ रहा है। तो जब नियर बाई स्टॉप लॉस नहीं होते तो मार्केट थोड़ा सा वोलाटाइल रहता है। तो ऐसे कंडीशन में हमें कोई भी पोजीशन बनाने से पहले थोड़ा वेट करना चाहिए। अगर मार्केट कंटिन्यू अपसाइड जाने लगता है अपना थोड़ा सेलिंग का प्लान रहेगा। अगर मार्केट कंटिन्यू गिरावट देता है तो रिट्रेसमेंट के बाद सेलिंग का प्लान रहेगा। अगर हमें बाय करना होगा मार्केट को तो थोड़ा जब बायर कंफ्यूज हो जाएंगे, मार्केट में कोई रेंज वगैरह बनाकर फिर से ब्रेकडाउन वगैरह देगा, उस समय हम थोड़ा बाइंग साइड का ट्राई कर सकते हैं। या फिर मार्केट कुछ ज़्यादा ही अपर साइड चला जाए, फिर कोई रेंज बनाए, फिर उसका ब्रेकडाउन वगैरह दे, उसके अकॉर्डिंग बाई कर सकते हैं। तो मैंने आपको सिंपली बताया था कि जब हमें बाय करना है तो एसएल को देख के करना है। और अगर हम नीचे की तरफ देखें तो मार्केट में देखिए थोड़ा सा गैप अप ज़्यादा है। अगर ये मान लेते हैं सौ डेढ़ सौ पॉइंट का होता, थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास होता, तो हमारे लिए बेटर होता मार्केट एसएल के अकॉर्डिंग काम करना। लेकिन अब थोड़ा सा ये चार्ट हमारे लिए काम तो आएगा लेकिन ज़्यादा काम नहीं आ पाएगा। तो जस्ट हमें वेट करना है, मार्केट देखते हैं कैसे काम करने वाला है। और Nifty में भी हमें बहुत अच्छा गैप अप मिला है, तो वेट करते हैं, उसके बाद हम ट्रेड बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मार्केट में बहुत अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम आया हुआ है। तो क्या इस रेड कैंडल के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं? थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा सेलिंग और बाइंग करने के लिए, क्योंकि अगर हम यहाँ पे सेलिंग करने की शुरुआत करें तो हमें नहीं पता कि मार्केट हमारा टारगेट अचीव करके देगा या नहीं देगा। क्योंकि देखिए मार्केट में अगर ये सेलर हमारे आसपास होते तो हम कोशिश ज़रूर करते कि चलो हम यहाँ पे सेलिंग करने की ट्राई करते हैं, अपर साइड यहाँ पे कोई भी स्टॉप लॉस नहीं, आज के दिन एक्सपायरी है, मे बी मार्केट इनका प्रॉफिट कम करने के लिए आ जाए। लेकिन ये जो गैप है ये थोड़ा सा ज़्यादा है। ऐसी कंडीशन में हमें बाइंग और सेलिंग में डायरेक्टली नहीं जाना चाहिए। अगर हम यहाँ पे ये सोचें कि बाय कर लेते हैं, मार्केट ऊपर कंटिन्यू चलता जाएगा, तो अब इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि अपना टारगेट मिलेगा नहीं मिलेगा। मार्केट हो सकता है पचास पॉइंट ऊपर जाए फिर नीचे आ जाए, क्या पता पूरा ही सौ पॉइंट चला जाए, तो उसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। और जिस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता वहाँ पे प्रोबेबिलिटी हमारी सबसे कम होती है और उस कंडीशन में हमें ट्रेड में नहीं जाना चाहिए। तो जस्ट हमें वेट करना है, मार्केट को एसएल वगैरह क्रिएट करने दीजिए, कुछ ब्रेकआउट वगैरह होने दीजिए, उसके बाद हम ट्रेड बनाएंगे। ऐसा भी नहीं कि यहाँ पे बाय कर सकते हैं और ऐसा कुछ भी नहीं कि यहाँ पे सेलिंग करें, क्योंकि अगर सेलिंग करना है तो ये वाला जो बायर हमें टारगेट करना पड़ेगा। और ऐसा तो है नहीं कि मार्केट ऐसे ऐसे गिरता जाएगा और हमें टारगेट दे के निकल जाएगा, ऐसा कभी नहीं करेगा। ऐसा तब करता जब नियर बाई हमारे पास एसएल होते। तो जस्ट हमें वेट करना है, मार्केट को देखना है, कोई रेंज वगैरह बना देगा हमारे लिए, तो आपको मौका तो मिलेगा। थोड़ा सा जब नियर बाई एसएल नहीं है तो वोलाटाइल रहेगा, ये आपको पता ही है। तो जब एसएल मिलेंगे तब आपको ट्रेड करना है, जल्दबाजी आपको किसी भी काम में नहीं करनी है। तो वेट करते हैं, उसके बाद हम ट्रेड बनाएंगे।
तो चलिए हम यहाँ पे पोजीशन बनाने वाले हैं। मार्केट में बहुत अच्छा ब्रेकआउट आया हुआ है और Nifty ने भी एक रिट्रेसमेंट वगैरह बना दिया है, तो थोड़ा चलने देते हैं इसको और अब हम पोजीशन भी बना सकते हैं। तो पहले मैं पोजीशन बना लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन करूँगा। 600 क्वांटिटी हम यहाँ पे बाय कर लेते हैं। उसके बाद अपना रहता है, थोड़ा सा देखते हैं कहीं कंटिन्यू मोमेंटम ना आ जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, थोड़ा सा चलने देते इसको, जितना ऊपर जाएगा उतना ही हमारे लिए अच्छा है, भागने देते हैं इसको। आपको लग रहा होगा कि सर आप तो अपोजिट ट्रेड लेते हो, हमें पता ही है कि आप यहाँ पे सेलिंग ही करने वाले थे। ऐसा कुछ नहीं है, हम यहाँ पे बाइंग का भी मार्केट के अंदर सोच रहे थे, लेकिन मार्केट ने मौका ही नहीं दिया। तो अपना यहाँ पे सेकंड पोजीशन भी बन जाना चाहिए। 600 क्वांटिटी हम यहाँ पे बाय कर लेते हैं। उसके बाद अपना रहता है Nifty का, ये भी एक कंटिन्यू मोमेंटम करके आया है। 600 क्वांटिटी यहाँ पे भी हम बाय कर लेते हैं। तो अभी देखिए अपना 5000 7000 के अराउंड लॉस नज़र आ रहा है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हमने पोजीशन क्यों बनाई। वैसे तो आपको क्लियरिटी से पता लग ही गया होगा कि हम पे पोजीशन हम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि मार्केट में यहाँ पे जब होल्ड कर रहा था तो समझ में नहीं आ रहा था कि सेलिंग करें या बाइंग करें, क्योंकि मार्केट में अगर हम बाइंग करने की सोचें तो पता नहीं मार्केट कितना टारगेट दे पाएगा, लेकिन अगर हम सेलिंग करने की सोचें तो मार्केट नीचे जाने की कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं थी तब तक। लेकिन अब मार्केट में क्या हो गया है कि ब्रेकआउट आ गया है। अब ये नीचे भी आएगा ना तो फिर दोबारा से लोग इसको बाय करने की कोशिश करें। तो मार्केट ने क्या किया, अपनी साइकोलॉजी को मेंटेन करते हुए मार्केट अपसाइड गया है। तो अब दोबारा से नीचे आएगा तो सपोर्ट के आसपास दोबारा से लोग बाय करेंगे। तो ऐसी टेंडेंसी यहाँ पे मार्केट में हमें देखने को मिलनी चाहिए। अपर साइड यहाँ पे कोई भी स्टॉप लॉस नहीं है, कंटिन्यू मार्केट कितना जा पाएगा। तो ऐसा सोचकर यहाँ पे सेलिंग की पोजीशन बनाया गया है कि मार्केट अगर ऊपर चलने लगे तो प्रोबेबिलिटी कम है और अगर नीचे आने लगे तो प्रोबेबिलिटी हाई है। प्रोबेबिलिटी जहां पे हाई लगे आपको, वहां पे अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, वही प्राइस एक्शन को सीखना होता है। जस्ट ये आप सीख गए, उसके बाद आपको एंट्री समझ में आने लगेगी कैसे आपको एंटर करना चाहिए। अब देखिए, अब मान लेते हैं कि यहाँ पे मान लेते हैं हम पुट साइड का पोजीशन बना लेते हैं, हालांकि हमें मे भी लॉस ना बुकिंग करना पड़ता, लेकिन वो एंट्री तो गलत होता ना, क्योंकि उसके बाद मार्केट में छोटा मोटा रिट्रेसमेंट आता, दोबारा से ऊपर चलता, यहाँ पे होल्ड करता, फिर थोड़ा सा ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देता, फिर उसे ऊपर चलता, तो ऐसा मार्केट कर सकता था और फिर वो गिरावट देता बारह एक बजे तक, तब तक आपका एसएल हिट हो जाता। तो प्रोबेबिलिटी जहाँ पे हाई है कि मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है, तो यहाँ पे अब दोबारा से नीचे आएगा, सपोर्ट लेगा, दोबारा से लोग बाइंग करेंगे। ऐसी मैंने आपको बताया भी था मार्केट में साइकोलॉजी कि ऐसा कोई यहाँ पे माहौल नहीं है कि सेलर को लालच आए या बायर को ऐसा लगे कि मुझे बाय नहीं करना मार्केट ने, और मार्केट ने हमें, मुझे लगता है कि ऐसा ही कुछ यहाँ पे बनाया है। तो मैंने अपना यहाँ पे जो यूज़ करना था, अपना सेटअप बन रहा था, तो यहाँ पे मैंने ट्राई किया। अब मार्केट के हाथ में है कि हमारा लॉस हो या प्रॉफिट हो, क्योंकि रेडी दोनों के लिए रहना चाहिए। आपका कितना भी प्रोबेबिलिटी सही बैठ रहा हो, लेकिन अगर आप गलत साबित हो रहे हो तो मार्केट से निकलने की भी आपको आना चाहिए, ऐसे नहीं कि मार्केट के अंदर बैठ ही जाना चाहिए। अभी देखिए ये कैंडल आप लगा लीजिए, छोटा छोटा कैंडल बन रहा है तो मे भी थोड़ा बहुत ब्रेकआउट और भी आ सकता है, लेकिन जब डायरेक्टली एक लेवल को टेस्ट करा है तो वहाँ से रिजेक्शन या रिवर्सल पॉसिबल होता है। तो यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी है, तो पॉसिबिलिटी को देख के ट्रेड किया जाता है, रेंडमली बाइंग सेलिंग नहीं किया जाता। तो अभी देखिए अपना फोर थाउजेंड थ्री थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है। कितना प्रॉफिट कितना लॉस हम यहाँ पे लेने वाले हैं। देखिए जिस प्रकार के प्रीमियम हमने उठा रखे हैं उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे साठ से सत्तर हज़ार तो वो ले नहीं पाएंगे, थोड़ा सा हम क्वांटिटी ऐड कर पाते तो अच्छी बात होती। Nifty में, bank nifty में अगर ये थोड़ा बहुत ऊपर आता है तो मैं सोच रहा हूँ कि इसमें थोड़ा बहुत क्वांटिटी को ऐड कर लूँ, या फिर यहीं पे कर लें हम, थोड़ा आ तो रहा है ये। देखिए यही तो कर रहा है ना मार्केट की, एक सपोर्ट के आसपास आकर सपोर्ट ले रहा है, फिर से ऊपर जा रहा है। जाने को जाए ऊपर, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी थी उसको हमने यूज किया है मार्केट के अंदर। तो जस्ट हमें अपना थोड़ा सा मैं क्वांटिटी ऐड कर लेता हूँ ताकि हमारा जो साठ सत्तर हज़ार रुपये का रिस्क सही बैठ जाए, या फिर रहने दें इसको थोड़ा सा, कहीं लॉस देने चला जाए मार्केट और हम यहाँ पे क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर दें, वो दिक्कत हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में आपको गलत डिसीजन बनाना भी बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है कि मार्केट में आप कोई गलत डिसीजन बना लो। तो रैंडम डिसीजन बनाने से अच्छा है कि वो डिसीजन ही आप मत बनाओ, क्योंकि अगर आप रैंडमली कुछ करोगे तो कहीं ना कहीं मार्केट आपको दिक्कत कर सकता है। तो रैंडमली कोई भी डिसीजन आपको नहीं लेना चाहिए, जो भी आपने प्री प्लान्ड होता है उसी के अकॉर्डिंग आपको चलना चाहिए कि मैंने वो वो करना है, ये ये करना है, तो उसके अकॉर्डिंग चलना चाहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो जस्ट हमें वेट करना है, क्या पता मार्केट में मोमेंटम मिले, इसी में हम निकाल देंगे सत्तर अस्सी हज़ार रुपये। तो वेट करते हैं, साठ से सत्तर हज़ार रुपये का लॉस है और इसी के आसपास अपना प्रॉफिट रहेगा। वेट करते हैं, अभी अपना फोर थाउजेंड थ्री थाउजेंड के राउंड लॉस नज़र आ रहा है, या फिर थोड़ा सा प्रीमियम काफ़ी लो है तो थोड़ा सा मैं ऐड कर लेता हूँ अपनी क्वांटिटी को थोड़ा। जस्ट हम कितना डालें इसमें, टू हंड्रेड डाल देते हैं, अच्छा रहेगा, टू हंड्रेड में काम चल जाएगा अपना। तो अब ऐसे है ना कि साठ सत्तर हज़ार में दिक्कत नहीं होगा, अदरवाइज थोड़ा सा क्या है कि मार्केट स्लो हो गया, ऐसा कुछ मोमेंटम आ गया तो उसमें दिक्कत होता। अब थोड़ा सा काम चल जाएगा, अगर प्रॉफिट लॉस होगा तो साठ सत्तर हज़ार आराम से बन जाएंगे अपने। तो फाइव थाउजेंड सिक्स थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट चला अपना। जस्ट हमें वेट करना है और अब अपना साइकोलॉजी सही बैठ गया तो मार्केट में अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा, और अगर गलत बैठा है तो मार्केट में हमें लॉस भी बुकिंग करके भागना पड़ सकता है। तो पॉसिबिलिटी को इग्नोर नहीं कर रहे, लेकिन जो नज़र आ रहा था उसके अकॉर्डिंग हमें ट्रेड बनाना चाहिए। तो जस्ट हमें वेट करना है। अब इसमें देखिए सपोर्ट रेजिस्टेंस का तो यहाँ पे कोई काम है नहीं, क्योंकि वैसे भी यहाँ पे फ्रेश सपोर्ट रेजिस्टेंस होते हैं, वहाँ पे अब पोजीशन बनना शुरू होती है, कोई बाइंग कर रहा होगा कोई सेलिंग कर रहा होगा, तो उसके अकॉर्डिंग ट्रेड बनाया नहीं जा सकता अगर हम सपोर्ट रेजिस्टेंस को भी देखें। लेकिन जो अपना साइकोलॉजी माइंड होता है उसके अकॉर्डिंग जो ट्रेड बन रहा था उसने हमने ले लिया। अब मार्केट में हमें वेट करना है। तो एंजॉय कीजिए, प्रॉफिट नज़र आ रहा है तो अच्छा लग रहा है, अगर लॉस आएगा तो थोड़ा सा बैठ जाएंगे साइड में, ऐसे ही करते हैं। एट थाउजेंड नाइन थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट नज़र आ रहा है।
तो यहाँ पे देखिए अपना 45,000 के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है और मार्केट में मोमेंटम बहुत तेज़ी का डाउन साइड आया हुआ है और उम्मीद है कि मार्केट हमारा प्रॉफिट बना के चला जाए, क्योंकि अगर मार्केट ऊपर चलने लगे तो थोड़ा बहुत हमें परेशान कर सकता है और अगर थोड़ा नेगेटिव मोमेंटम आए तो जल्दी से अपना प्रॉफिट बुकिंग करके हम यहाँ से भाग सकते हैं। लेकिन उसके लिए वेट तो करना पड़ेगा, ऐसे नहीं कि हम यहाँ पे जल्दी से भाग जाएंगे। इवन देखिए अपना यहाँ पे टारगेट ऑलमोस्ट रीच हो चुका है, थोड़ा बहुत और वेट करते हैं, उसके बाद अपनी पोजीशन यहाँ से काट सकते हैं। चलिए हम अपना यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं। मार्केट में फास्ट मोमेंटम है तो बेवजह हमें मार्केट परेशान कर सकता है, <clears throat> इसलिए अपना यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना ठीक रहेगा। तो अपना टोटल प्रॉफिट यहाँ पे बुकिंग हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे हम 70,000 के अराउंड अपना प्रॉफिट बुकिंग कर पाए। पोजीशन कब बनाया था? 926 के राउंड पोजीशन बनाना शुरू किया था और 944 के राउंड हमने सभी पोजीशन को काट दिया। मार्केट में थोड़ा सा कंटिन्यू मोमेंटम आया हुआ है और कहीं से भी छोटा मोटा रिट्रेसमेंट या रिवर्सल आ सकता है। ऐसी प्रॉब्लम को देखते हुए हमने यहाँ पे जल्दी अपना प्रॉफिट बुकिंग करना समझा ठीक, और जो अपना टारगेट था वो रीच हो चुका था, तो अब हम यहाँ पे ज़्यादा लालच करने वाले थे नहीं। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट आज का रहेगा 70,000। धन्यवाद।